दोस्तों, आज की क्लास में हम आपके लिए लेकर के आए हैं SSC selection post phase nine के एग्ज़ाम में आए हुए सभी ईडियम्स के क्वेश्चंस। ये जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, आपको पता है कि फरवरी और मार्च 2022 में हुआ था, यानी कि बिल्कुल लेटेस्ट एग्ज़ाम है। और इसमें आपको पता होगा कि तीन लेवल के एग्ज़ाम हुए थे। एक ग्रेजुएट लेवल हुआ था, ठीक है, एक जो है आपका ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम था और एक ट्वेल्थ लेवल था और टेंथ लेवल, तीन तरह के एग्ज़ाम हुए थे इसमें। तो इन सभी में आए हुए हम ईडियम्स को देखेंगे। जो आपका ग्रेजुएट लेवल एग्ज़ाम था इसमें फाइव ईडियम्स आए हुए थे, और जो ट्वेल्थ लेवल का था इसमें फोर्टीन ईडियम्स थे, और जो टेंथ लेवल का था इसमें थर्टी सिक्स ईडियम आए हुए थे टोटल। तो कुल मिलाकर के आपके जो है छत्तीस, मतलब पचास पचपन, तो पचास या पचपन जो है ईडियम्स आपको यहाँ पर मैं सॉल्व कराऊंगा। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास। और मैंने आपको इस एग्ज़ाम के जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी पहले करवा दिए थे, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये सभी ईडियम्स और जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन थे, क्योंकि ये अभी जो है एसएससी का बिल्कुल लेटेस्ट एग्जाम है, ठीक है। इसके बाद अभी कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हुआ है, तो आगे जो भी एग्ज़ाम आएंगे उन सभी एग्जाम्स के लिए आपको इसको पूरा तैयार करके जाना है, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं, सबसे पहले ग्रेजुएशन लेवल में आए हुए जो क्वेश्चन थे वो कौन कौन से हैं। तो फर्स्ट जो है यहाँ पर यह है कीप वंस हेड। तो कीप वंस हेड इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है शांत होना, ठीक है, शांत रहना, रिमेन काम। इसका मतलब क्या होता है? रिमेन काम, आपको ध्यान रखना है, शांत रहना या फिर शांत होना, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड है to draw a blank. To draw a blank, draw a blank का मतलब क्या होता है? To win a lottery, to become unconscious, to get no result और फॉरगेट समवन क्लोज। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, टू गेट नो रिजल्ट्स, ठीक है, कोई परिणाम नहीं पाना या फिर असफल होना इसको बोलते हैं, ठीक है, असफल होना। आप लोग इसको हिंदी में लिख लेना। आगे चलेंगे नेक्स्ट पर। <clears throat> नेक्स्ट है वेट ब्लैंकेट। वेट ब्लैंकेट इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है a person who spoils other people's fun. हाँ, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होता है इसका मतलब? तो इसका मतलब होता है मजा किरकिरा करने वाला, ठीक है, मजा किरकिरा करने वाला, वेट ब्लैंकेट, ठीक है, इसका मतलब मजा किरकिरा करने वाला। A person who spoils other people's fun, spoil मतलब होता है बर्बाद करना, ठीक है, अदर पीपुल्स फन जो दूसरों के फन को खराब कर दे, ठीक है, मजा किरकिरा कर दे, उसको बोलते हैं वेट ब्लैंकेट। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर है लूजिंग ग्राउंड। लूजिंग ग्राउंड का मतलब क्या होता है? यहाँ पर इसका मतलब हो जाएगा becoming deeply engraved, acquiring power, continuing as before, become less acceptable. तो ऑप्शन नंबर चार जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, बिकम लेस एक्सेप्टेबल, ठीक है। लॉसिंग ग्राउंड मतलब बिकम लेस एक्सेप्टेबल, इसका मतलब होता है पिछड़ पिछड़ने लगना, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, पिछड़ने लगना या फिर पीछे हटना, ठीक है। तो आप लोग इसको लिख लेना, पिछड़ने लगना या फिर पीछे हटना, लेस एक्सेप्टेबल होना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलेंगे, फाइव नंबर क्वेश्चन है, सॉरी ये फाइव नंबर है, ठीक है, फोर तक हो गया था। ये फाइव नंबर क्वेश्चन है, out of blue, out of the blue, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब जो होता है वो होता है, इसमें देखेंगे तो कंप्लीटली अनएक्सपेक्टेड है, ठीक है, कंप्लीटली अनएक्सपेक्टेड, जिसकी उम्मीद नहीं की गई थी उसको बोलते हैं आउट ऑफ द ब्लू, ठीक है। तो ये सभी आप लोग ध्यान रखेंगे, सभी ग्रेजुएशन लेवल में आए हुए थे। अब आगे देखेंगे हम लोग ट्वेल्थ लेवल में जो ईडियम्स आए गए आए थे, तो इसमें फर्स्ट है let the cat out of the bag, let the cat out of the bag, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है रहस्य उजागर करना। इसका मतलब क्या होता है, रहस्य उजागर करना। तो reveal a secret, option number three इसका करेक्ट होगा, रिवील अ सीक्रेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, bite off more than you can chew, bite off more than you can chew, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है उतना काम या फिर जिम्मेदारी ले लेना जितना आपसे ना हो सके, ठीक है। मतलब जो अपनी क्षमता से ज़्यादा कोई काम ले लेना उसको क्या बोलेंगे, तो इसमें देखते हैं ऑप्शन आपके पास है, work very hard to accomplish a job, take on more work than you can handle. Option number second इसका करेक्ट होगा, take on more work than you can handle, उतना काम या जिम्मेदारी ले लेना जितना आपसे ना हो सके, ठीक है। आगे देखेंगे थर्ड नंबर है raining cats and dogs, raining cats and dogs, इसका मतलब होता है मूसलाधार बारिश होना, बहुत अधिक बारिश होना। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, रेनी हैविली, ठीक है। आप लोग लिखते चलिएगा जो आपको ना पता हो। आगे देखेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, a dime a dozen, a dime a dozen, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है, पहला ऑप्शन है आपके पास very difficult to find, very costly and rare, common and easily available, ठीक है। हाँ, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, ए डाइम ए डजन का मतलब होता है कॉमन एंड इजीली अवेलेबल, कोई चीज़ जो आसानी से उपलब्ध हो, ठीक है, उसको बोलते हैं ए डाइम ए डजन। आगे देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन, इसको देखते हैं फाइव नंबर में, give someone the cold shoulder, give someone the cold shoulder, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी को जो है इग्नोर कर देना, ठीक है, किसी को इग्नोर कर देना, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखेंगे सिक्स नंबर है go back to the drawing board, go back to the drawing board, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को फिर से शुरुआत करना, ठीक है, किसी चीज़ की फिर से शुरुआत करना या फिर नई शुरुआत करना, इसको बोलते हैं go back to the drawing board. Option देखेंगे तो start planning all over again, option number one ही इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा, start planning all over again, ठीक है, फिर से शुरू करना। आगे देखेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन है, be the devil's advocate, be the devil's advocate, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। इसका मतलब क्या होता है, काउंटर आर्गुमेंट प्रेजेंटर, ठीक है, काउंटर आर्गुमेंट प्रेजेंट करने वाला जो होता है उसको बोलते हैं be the devil's advocate. Option number one इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन है, a stitch in time saves nine, a stitch in time saves nine, इसका मतलब क्या होता है कि किसी समस्या को या किसी परेशानी को ज़्यादा बड़ी होने से पहले ही ख़त्म कर देना, ठीक है, निपटा देना, उसको क्या बोलेंगे। तो ऑप्शन है आपके पास, इसमें देखते हैं क्या होगा। It is better to solve a problem straight away and not let it become bigger. Ji option number one इसका करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल। It is better to solve a problem straight away, straight away and not let it become bigger, option number one इसका करेक्ट होगा, किसी समस्या को बड़ी होने से पहले ही ख़त्म कर देना। आगे देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन है, go to the dogs, go to the dogs, इसका मतलब क्या होता है, पूरी तरह से बर्बाद हो जाना, डिस्ट्रॉय हो जाना, रुइन हो जाना, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है shed light on, shed light on, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ पर प्रकाश डालना, ठीक है, प्रकाश डालना या फिर किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना, प्रकाश डालना या फिर एक्सप्लेन करना। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, to explain a situation, to explain a situation, option number three जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, सेड लाइट ऑन। आगे देखेंगे इलेवन नंबर क्वेश्चन है, hit a brick wall, hit a brick wall, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है use unfair tactics, go to sleep, hit someone with a brick और इनकाउंटर एंड ऑब्स्टेकल। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, किसी बाधा का सामना करना, किसी बाधा या परेशानी का सामना करना, encounter the encounter and obstacle, ठीक है, ऑब्स्टेकल मतलब होता है बाधाएं, ठीक है, बाधा, और इनकाउंटर मतलब होता है सामना करना, ठीक है, तो बाधा का सामना करना उसको बोलते हैं hit a brick wall. Next देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, hold your horse, hold your horse, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है धैर्य रखना, इसका मतलब क्या होता है, धैर्य रखना, आप लोग लिख लेंगे इसको, तो बी पेशेंट इसका आंसर हो जाएगा, बी पेशेंट, ठीक है, तो आप लोग ध्यान देंगे इसको। आगे चलेंगे थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। लॉक हॉर्न्स, लॉक हॉर्न्स, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो make a team, find a mate, fight, fight with someone और डिफीट समवन, ठीक है। तो लॉक हॉर्न्स का मतलब होता है फाइट विथ समवन, किसी से झगड़ा करना, ठीक है, फाइट विथ समवन। आगे देखेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, गेट आउट ऑफ हैंड, ठीक है, गेट आउट ऑफ हैंड यानी कि पहुंच से बाहर हो जाना, हाथ से निकल जाना कोई चीज़। तो not able to finish, be depressed, run away from somebody, become difficult to control. Option number चार इसका करेक्ट हो जाएगा, कोई चीज़ ज़्यादा मुश्किल हो जाना, ठीक है, मतलब कंट्रोल ना कर पाना। तो गेट आउट ऑफ हैंड आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे, अब ये जो है ट्वेल्थ लेवल के जो थे फोर्टीन ईडियम्स आए हुए थे, ये सभी हो गए हैं। अब आगे देखेंगे ये टेंथ लेवल के हैं, ठीक है। टेंथ लेवल में आपके जो है एम टी एस वगैरह की पोस्ट थी उसमें, तो ये सभी क्वेश्चन इसी में आए हुए थे। और आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको अलग-अलग तरह की प्लेलिस्ट मिलेंगी, आपके SSC CGL question मिलेंगे, CHSL के मिलेंगे, एमटीएस के मिलेंगे, cgl_mains, हर तरह के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में। हर, हर चीज़ के लिए अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग जाएं वहां से वीडियोस को लगाएं, आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा आपके इंग्लिश सेक्शन में, ठीक है। और वहाँ पर आपको ईडियम्स, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, हर एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप लोग वीडियोज़ को ज़रूर लगाएँ। और जितने अभी लेटेस्ट एग्जाम हुए हैं एसएससी की तरफ से, सभी क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व कराए हुए हैं, तो आप लोग ज़रूर देखिए। और अभी जैसा कि आपका सीजीएल स्टार्ट हो चुका है, तो जैसे ही इसकी आंसर की आएगी सीजीएल की, मैं आपको सभी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा दूंगा। दो हज़ार बीस वाले भी मैंने पूरे सॉल्व कराए हैं, आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो उनको भी देख लीजिए। और तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब, अ, आपका आंसर किया जाए सीजीएल का, तो मैं उसको जब सॉल्व कराऊँ तो आप लोगों को आसानी से मिल जाए, इधर उधर ना भटकना पड़े, ठीक है। का-, क्योंकि वो जो है जो क्वेश्चन पेपर होंगे आपके CHSL और एमटीएस एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। नेक्स्ट देखते हैं बॉटम लाइन, फर्स्ट ईडियम है अब जो है बॉटम लाइन। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब शुद्ध मुना-, मुनाफा होना, ठीक है, शुद्ध मुनाफा। और ऑप्शन के हिसाब से अगर इसमें देखें तो an impossible task, the most important fact, ji option number second इसका करेक्ट हो जाएगा, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट, ठीक है, महत्वपूर्ण तथ्य, कोई महत्वपूर्ण तथ्य जो है इसका करेक्ट आंसर होगा बॉटम लाइन, ठीक है। और बॉटम लाइन का मतलब शुद्ध मुनाफा भी होता है, ठीक है। तो पहले आपके एग्जाम में आ चुका है ये, इसका जो है इस एग्जाम में इसकी मीनिंग ये थी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट, महत्वपूर्ण तथ्य। आगे देखेंगे next number, to be ill at ease, to be ill at ease, तो इसमें देखेंगे क्या होगा, टू फील अनकंफर्टेबल और worried in a situation, to make a patient in a hospital feel comfortable, to be very sick, to stand with legs kept kept slightly wide, ठीक है। तो इसका जो है आपका ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा, टू फील अनकंफर्टेबल और वरीड, ठीक है, इन ए सिचुएशन। तो किसी परिस्थिति में अनकंफर्टेबल होना या फिर चिंतित होना, परेशान होना, उसको बोलते हैं to be ill at ease, यानी कि परेशानी में होना। इसका मतलब क्या होता है? परेशानी में होना। तो आप लोग इसको लिख लोगे। आगे चलेंगे, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। Be in someone's shoes, be in someone's shoes, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है face the same situation as another person, ठीक है। तो face the same situation as another person, option number one इसका करेक्ट होगा। बी इन समवन्स शूज़ का मतलब होता है बिल्कुल उसी सिचुएशन में होना जिस तरह से कोई और है, ठीक है, जिस तरह की सिचुएशन में कोई और है उसी सिचुएशन में होना, इसको बोलते हैं बी इन समवन्स शूज़। आगे देखते हैं फोर नंबर क्वेश्चन है ऑल ईयर्स। तो ऑल ईयर्स का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पूरी आ, सुनने के लिए उत्सुक होना, ठीक है, सुनने के लिए उत्सुक होना। तो ऑप्शन के हिसाब से अगर इसमें आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो है आपका to ask a person to repeat something, ठीक है, to wait eagerly for some news, option number second इसका करेक्ट होगा, to wait eagerly for some news, ठीक है, किसी न्यूज़ के लिए बहुत ही उत्सुकता से इंतजार करना, ठीक है। ऑल ईयर्स का मतलब होता है सुनने के लिए उत्सुक होना। आपके एग्जाम में पहले भी आया था तो अलग मीनिंग थी, इसमें जो है ये सभी ईडियम्स रिपीट होते रहते हैं, बस उनके जो है स्टेटमेंट जो ये इंग्लिश में दिए जाते हैं ये बदल जाते हैं, ठीक है। तो इनको आपको अगर आपको ध्यान रहेगा तो आसानी से आप इनको कर पाओगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट फाइव नंबर है have cold feet, have cold feet. तो कोल्ड फीट का मतलब क्या होता है? कॉन्फिडेंस नहीं होना, ठीक है, कॉन्फिडेंस की कमी होना। ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा इसका करेक्ट, लॉस कॉन्फिडेंस, ठीक है, लॉस कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस खो देना। आगे देखेंगे सिक्स नंबर है to be in hot water, to be in hot water. तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा आ, किसी कठिन परिस्थिति में होना, ठीक है। To be in hot water होता है किसी कठिन परिस्थिति में होना। सेकेंड नंबर इसका करेक्ट होगा to be in a difficult situation in which you can be criticised, ठीक है, तो डिफिकल्ट सिचुएशन में होना। आगे बढ़ेंगे, next question seven number question है ए पीस ऑफ केक, ठीक है, बहुत ही आसान ईडियम है, ठीक है, और एग्जाम में आता भी है। तो इसका मतलब क्या होता है? Very easy, to be easy, बहुत आसान होना, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट है to raise a few eyebrows, to raise a few eyebrows, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है किसी को आश्चर्यचकित करना, ठीक है, किसी को सरप्राइज करना, शॉकिंग करना या फिर आश्चर्यचकित करना। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, टू केस सरप्राइज और शॉक, टू केस सरप्राइज और शॉक, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन है In the in line with, in line with इसका मतलब क्या होता है? समझौते में होना, ठीक है, समझौता होना या फिर किसी के साथ समझौते में होना। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, इन एग्रीमेंट, इन एग्रीमेंट जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे टेन नंबर क्वेश्चन है, a hot potato, a hot potato इसका मतलब क्या होता है? A delectable dish, a comfortable situation और an easy to cook recipe, a controversial issue, ठीक। तो कोई विवादास्पद मुद्दा होना इसको बोलते हैं a hot potato. Option number four इसका करेक्ट होगा, ए कंट्रोवर्शियल इश्यू, ठीक है, कोई विवादास्पद मुद्दा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, इलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, flex one's muscles, flex one's muscles, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अपनी ताकत दिखाना, अपनी स्ट्रेंथ को शो करना, दिखाना। तो beat someone physically with muscle strength, show one's muscular strength, और थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, गिव और make a show off one's strength, ठीक है, अपनी ताकत को दिखाना। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, full of hot air, full of hot air इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है खुद के लिए कोई चीज़ इंपॉर्टेंट होना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट होगा, सेल्फ इंपॉर्टेंट, खुद के लिए महत्वपूर्ण होना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, <clears throat> the lion's share, lion's share का मतलब क्या होता है? सबसे बड़ा भाग या फिर हिस्सा, सबसे बड़ा हिस्सा होना, ठीक है। तो a a huge profit, a risky pursuit, a highest authority, the largest portion. तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट होगा, द लार्जेस्ट पोर्शन, सबसे बड़ा हिस्सा, ठीक है। नेक्स्ट है ऑन पर्पस, ऑन पर्पस, और ये जो है ऑन पर्पस आपके कॉमन एरर में भी पूछा जाता है, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, करेक्ट होता है ऑन पर्पस। इसके साथ जो है प्रीपोजिशन बदल दिया जाता है कॉमन एरर में, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जानबूझकर, ठीक है। ऑन पर्पस का मतलब होता है जानबूझकर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, डेलीबरेटली, ठीक है, डेलीबरेटली, जानबूझकर। आगे बढ़ेंगे, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन चलते हैं, ऑन पर्पस, ये भी वही है, ठीक है, तो डेलीबरेटली तो। नेक्स्ट है full of beans, full of beans, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ऊर्जा से भरा हुआ, ठीक है, इसका मतलब होता है ऊर्जा से भरा हुआ। तो एंग्री, अनहैप्पी, नर्वस और लिवली, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट होगा, लिवली, ठीक है, लिवली आपका जो है करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, ऑन द बैक बर्नर, ठीक है, ऑन द बैक बर्नर, इसका मतलब क्या होता है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, to temporarily not deal with some matter because it is not urgent. Ji option number one इसका जो है करेक्ट होगा। और इसका मतलब क्या होता है कि बस्ते में डाल देना, ठीक है, जो बोलते हैं ना बस्ते में डाल देना, या फिर कोई चीज़ इम्पॉर्टेंट नहीं होना उसको बोलते हैं, या फिर इसको बोलते हैं विचाराधीन होना, ठीक है, कोई चीज़ विचाराधीन होना। तो to temporarily not deal with the matter, किसी मैटर से जो है डील नहीं करना, because it is not urgent, क्योंकि यह महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। तो बस्ते में डाल देना, ठंडे बस्ते में डाल देना, या फिर विचाराधीन इसका मतलब होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे एट्टीन नंबर क्वेश्चन है once for all. Once for all का मतलब क्या होता है? कंक्लूसिवली, ठीक है, आखिरकार, आखिरकार, ठीक है, या फिर अंतिम दौर में, ठीक है, अंतिम दौर में आखिरकार ये सब होता है, इसका मतलब वंस फॉर ऑल, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, fall out with someone, fall out with someone, इसका मतलब क्या होता है? तो मतलब किसी झगड़े के बाद जो है किसी के साथ फ्रेंडली नहीं होना, ठीक है, फ्रेंडली नहीं होना उसको बोलते हैं fall out with someone. Fall out जो है ये आपका एक फ्रेजल वर्ब है और इसका मतलब होता है झगड़ा होना, ठीक है, तो किसी से झगड़ा होना, तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट हो जाएगा, stop being friendly after an argument, ठीक है। तो फॉल आउट आप लोग ध्यान रखेंगे, इसका मतलब होता है झगड़ा होना, तो किसी से झगड़ा होना इसका जो है करेक्ट हो जाएगा इसका मीनिंग। तो stop being friendly after an argument. Next है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है मोर और लेस। मोर और लेस इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है लगभग, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली, लगभग जो है इसका आंसर होता है अप्रोक्सीमेटली हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है learn the ropes. Learn the ropes इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है learn how to do a job और activity to presented sorry to present sorry to pretend one is trained in something, to have a talent for magic tricks, to be good with rope exercises. तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा, learn how to do a job और एक्टिविटी, किसी जॉब को किसी एक्टिविटी को किस तरीके से करना है उसको सीखना, ठीक है, उसको बोलते हैं लर्न द रोप्स। नेक्स्ट है आई वाश, ठीक है, तो आई वाश मतलब क्या होता है? धोखा। आई वाश मतलब क्या होता है? धोखा होता है, तो a deception, option number second correct होगा, ए डिसेप्शन, ठीक, डिसेप्शन मतलब भी धोखा होता है। आगे बढ़ेंगे, ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है take a toll. Take a toll इसका मतलब क्या होता है? To take notice, to harm और damage, to warn someone, to ring bell. तो इसका मतलब होता है टेक ए टोल का मतलब होता है टू हार्म और डैमेज, ठीक है, किसी चीज़ को नुकसान पहुंचाना, डैमेज करना, हार्म करना, उसको बोलते हैं टेक अ टोल। नेक्स्ट है नो लव लास्ट, ठीक है, नो लव लॉस्ट इसका मतलब होता है दुश्मनी होना किसी के साथ, ठीक है, किसी के साथ दुश्मनी होना। तो person who do not like each other at all, option number one इसका करेक्ट होगा, person who do not like each other at all, ठीक है, ऐसे पर्सन जो एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं, नो लव लास्ट मतलब होता है दुश्मनी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, आपको जो है ऑप्शन के साथ खेलना है, आपको मीनिंग भी पता होना चाहिए, लेकिन आपको ऑप्शन के साथ खेलना है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव नंबर है बाई एंड लार्ज, ठीक है, बाई एंड लार्ज इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है on the whole, on the whole पूरी तरीके से, ठीक है, पूरी तरह से या फिर पूरी तरीके से इसको बोलते हैं बाई एंड लार्ज, ठीक है, पूर्ण रूप से। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स नंबर है have your back against the wall, have your back against the wall, तो इसका क्या हो जाएगा? To be humiliated and bullied by a superior at work, to be in a desperate situation with very few options. Option number second इसका करेक्ट होगा, to be in a desperate situation, ठीक है। डिस्परेट मतलब होता है बेचैन होना, ठीक है, तो बेचैन होने वाली सिचुएशन में होना विथ फ्यू ऑप्शंस, ठीक है, बहुत कम, तो मतलब इसका हो जाता है कि किसी कठिन परिस्थिति में होना जहाँ पर आपके पास ऑप्शन जो है ऑप्शन नहीं हो या फिर बहुत ही कम ऑप्शन हो आपके पास, उसको बोलते हैं have your back against the wall, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है spill the beans. Spill the beans मतलब क्या होता है? रहस्य उजागर करना, give away a secret. Option number one इसका करेक्ट हो जाएगा, गिव अवे अ सीक्रेट, रहस्य उजागर करना। ट्वेंटी एट नंबर है make a beeline, make a beeline इसका मतलब होता है सीधे चलना, ठीक है, गो स्ट्रेट टू, सीधे चलना। मेक ए बी लाइन का मतलब होता है सीधे चलना, गो स्ट्रेट टू। आगे बढ़ेंगे और ट्वेंटी नाइन नंबर है pain in the neck, pain in the neck इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है to suffer pain because of, because of over exertion of neck muscle, to relieve someone from a painful condition, someone और something that is very annoying. Option number three इसका करेक्ट होगा, कोई ऐसी चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाने वाली हो, ठीक है, जो कोई चीज़ जो गुस्सा दिलाने वाले हो उसको बोलते हैं पेन इन द नेक, ठीक है, समवन और something that is very annoying. आगे बढ़ेंगे, थर्टी नंबर क्वेश्चन है फॉलो स्वीट। फॉलो सूट मतलब इसका क्या होता है? तो फॉलो सूट का मतलब होता है try a costume, do the same as others, go after someone और get on well with others. तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा, कोई व्यक्ति जैसा काम कर रहा है उसी तरीके से करना, ठीक है, do the same as others, दूसरों के तरह ही करना, ठीक है, फॉलो सूट होता है। आगे बढ़ेंगे, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है स्विम विद द टाइड, ठीक है, स्विम विद द टाइड. देखिए यहाँ पर दो तरह के इडियम आपके एग्जाम में आते हैं, एक होता है स्विम विथ द टाइड और दूसरा होता है स्विम अगेंस्ट द टाइड, ठीक है, यहाँ पर अगेंस्ट कर देंगे बीच में, स्विम अगेंस्ट द टाइड. तो ये दो इडियम होते हैं, दोनों आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका मतलब क्या होता है कि swim, swim with the tide का मतलब होता है कि मतलब समाज के जो नियम है उसके अनुसार चलना, ठीक है, और स्विम अगेंस्ट द टाइड का मतलब होता है समाज के नियमों के विपरीत काम करना। तो ऑप्शन देखते हैं यहाँ पर हमारे पास क्या है, accept your fault, do something again and again, agree with the popular opinion, going for a swim during a high tide. तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट होगा, agree with the popular opinion, ठीक है, जो पॉपुलर ओपिनियन है उनसे सहमत होना, ठीक है। और यहाँ पर अगर अगेंस्ट कर देते तो पॉपुलर ओपिनियन से सहमत ना होना, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो आप लोग दोनों को ध्यान रखेंगे। थर्टी टू नंबर है कॉस्ट डियरली, ठीक है, कॉस्ट डियरली इसका मतलब क्या होता है, तो मतलब होता है इसका कि कोई चीज़ जो है गलत तरीके से करना, ठीक है, कोई काम जो है मतलब गलत तरीके से करना कि मतलब मूर्खतापूर्ण कार्य कर देना, ठीक है, जैसे मतलब किसी को मुसीबत में डाल देना, मूर्खतापूर्ण कार्य करके किसी को मुसीबत में डाल देना। To bring one's one suffering, to to bring one suffering इसका जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, मूर्खतापूर्ण कार्य करके किसी को मुसीबत में डाल देना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है come to blows. Come to blows इसका मतलब क्या होता है, not accept any responsibility, agree with someone, enjoy the cool breeze, start fighting after a disagreement. Option number four इसका करेक्ट होगा, start fighting after a disagreement, ठीक है। तो किसी डिस डिसएग्रीमेंट यानी कि कोई समझौता नहीं होने पर किसी के साथ फाइटिंग करना, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है see the light of day. See the light of day तो इसका मतलब होता है लोगों के द्वारा कोई चीज़ जानना जाना, ठीक है, लोगों के द्वारा लोगों को कोई चीज़ पता चलना। टू बिकम पब्लिकली नोन, ठीक है, पब्लिकली नोन होना, लोगों को पता होना, इसको बोलते हैं see the light of day, मतलब लोगों को पता होना। आगे चलते हैं और लास्ट देखते हैं लॉस काउंट ऑफ, ठीक है, आपके पास है लॉस काउंट ऑफ और टेक पेंस, ठीक है। तो लॉस काउंट ऑफ इसका मतलब क्या होता है, something that happens rarely, forget to accurate total, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका करेक्ट, भूल जाना, ठीक है। लॉस काउंट ऑफ इसका मतलब होता है भूल जाना किसी चीज़ को जो आपने टोटल किया हो, ठीक है, मतलब टोटल को भूल जाना, ठीक है, उसको बोलते हैं लॉस काउंट ऑफ। और लास्ट है टेक पेंस। टेक पेंस का मतलब क्या होता है, ट्राई हार्ड, ठीक है, कोई कठिन किसी चीज़ कठिन चीज़ को ट्राई करना, ठीक है, उसको बोलते हैं टेक पेंस। तो फ्रेंड्स ये थे आज के सभी इडियम्स जो आपके इस एग्जाम में आए हुए थे। और बाकी वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.